Hello friends, welcome to back my YouTube channel. आज फ्रेंड्स हम बात करेंगे SC और NC balloon के बारे में कि सेमी कॉम्प्लाइंट और नॉन कॉम्प्लाइंट balloon में क्या डिफरेंस होता है और इन्हें कब कब हम इसे यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम बढ़ते हैं SC balloon पे, जिसे सेमी कॉम्प्लाइंट balloon से जाना जाता है। सेमी कॉम्प्लाइंट balloon जो बने होते हैं वो पॉलीयूरिथेन और सिलिकॉन से बने होते हैं, ठीक है। तो इसको हम ज़्यादातर प्री balloon में हम यूज़ करते हैं, जहां लीजन वगैरह हमने डायलेट करना होता है। ये जो balloon है ये अपने नॉर्मल साइज से 20 से 25% एक्स्ट्रा फूल जाते हैं, इसलिए हम इसे प्री balloon में हम यूज़ करते हैं ताकि लीजन अच्छे से डायलेट हो जाए, ताकि हमारा स्टंट वगैरह उसे उसमें से अच्छे से क्रॉस हो जाए। इसलिए हम इसे प्री में हम यूज़ करते हैं। प्री में ज़्यादातर एक, डेढ़, दो, ढाई के balloon इसमें SC में आते हैं। मतलब इसका कहने का मतलब है कि SC balloon जो हमारे होते हैं, इसको हम जो हमारा नॉर्मल साइज का है, दो का balloon है, तो हमें उसको हम 20-25% एक्स्ट्रा हम फुला सकते हैं। हम इसको 20-25% एक्स्ट्रा हम इन्फ्लेशन से इन्फ्लेट हम कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट में आते हैं NC balloon, जिसे नॉन कॉम्प्लाइंट balloon बोला जाता है, हाई प्रेशर balloon के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये जो बने होते हैं ये पॉलिस्टर और nylon के बने होते हैं। इसे हम जाकर पोस्ट में यूज़ करते हैं, आफ्टर स्टंट में हम यूज़ करते हैं, ताकि जो स्टंट है वो जो artery का साइज है तीन या साढ़े तीन का, उससे वो मैच कर जाए, अच्छे से इन्फ्लेट हो जाए। ये जो NC balloon होते हैं ये इन्फ्लेट हम इसे हाई प्रेशर balloon से बोलते हैं, पर ये जो अपने नॉर्मल साइज से 10% एक्स्ट्रा तक ही फूल पाते हैं। अगर मान लो ये तीन साढ़े तीन का balloon है तो ये थ्री पॉइंट सिक्सटी तक इसको हम इसे फुला सकते हैं। देखो ये मेरे सामने NC balloon पड़ा है और ये SC balloon पड़ा बना पड़ा है। जब हम इसके ग्राफ को देखते हैं, जैसे ये हमारे पौने तीन आठ का balloon है, पौने तीन आठ का balloon है, तो देखो इसका पौने तीन आठ जो नॉमिनल नॉमिनल जो आठ है, ठीक है। तो इसके जो आर बी पी है टू पॉइंट नाइन वन का है। इसमें आप देख सकते हो कि इसमें बीस परसेंट के आसपास है एक्स्ट्रा इसका साइज हो जाता है SC balloon पे। अब यहीं दूसरी तरफ बढ़ते हैं NC balloon की तरफ से, जो हाई प्रेशर balloon जिसे बोला जाता है। ये साढ़े तीन बारह का balloon है। इसका नॉमिनल जो है, जो अपने प्रेशर पे साढ़े तीन का balloon जो होता है वो बारह तेरह के आसपास होता है और इसका आर बी पी है थ्री पॉइंट सिक्स फाइव। देखो लगभग दस परसेंट बारह या पंद्रह परसेंट के आसपास इसको हम एक्स्ट्रा फुला सकते हैं। अगर हम इससे ऊपर हम फुलाते हैं तो इसके फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
ये तो था हमारा NC balloon पोस्ट balloon जो आफ्टर स्टेंट यूज़ करते हैं, और जो प्री balloon है जो हम बिफोर बिफोर प्लास्टी यूज़ करते हैं, मतलब प्री balloon की जगह हम इसे यूज़ करते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर कुछ आपको गलत लगे, मिस्टेक लगे, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में सजेशन अपने दे सकते हो।